Hi guys, welcome back to my YouTube channel Mind Heist Nursing. तो गाइस आज हम इसमें डिस्कस करेंगे Skeletal system के बारे में पढ़ेंगे, जो कि हम जो कि प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी और theoretical theoretical point of view से भी आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है ये वीडियो। तो इसको आप शुरू से देख लास्ट तक देखिएगा। ये जस्ट ओवरव्यू है, बहुत ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएँगे, लेकिन हम टॉप टू बॉटम सभी के बारे में देखेंगे थोड़ा थोड़ा, ठीक है, जिससे कि आपका रिवीजन हो जाएगा और पेपर में आप अच्छे से उसके बारे में लिख पाएँगे। तो इससे इसको देखने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को लाइक करिएगा और कमेंट करिए, शेयर करिएगा और साथ में सब्सक्राइब भी करिएगा। सब्सक्राइब कर, करने से आपको जो भी इसमें वीडियो अपलोड की जाती है उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। जब अगर आप नो सब्सक्राइब के बगल में जो बेल आइकन है, यानी कि जो घंटी का निशान है, उसको भी प्रेस करना है, तब जब आपको तब आपको क्या मिलेंगी, सारे इसके नोटिफिकेशन अपना आप ही मिल जाएँगे, जो कि आपके काफ़ी यूज़फुल रहेंगे। अगर आप एजुकेशन के फील्ड में हैं तो ये आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाला है चैनल, ठीक है। इसमें एमसीक्यूज़ भी डालते हैं और मैं नोट्स देने की पूरा ट्राई करती हूँ कि मैं नोट्स भी प्रोवाइड करूँ साथ साथ एक्सप्लेन करने के साथ, जिससे कि आप नोट्स भी बना लें। और एमसीक्यूज़ से आपको जो है एंट्रेंस एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, जिसको कि एक्सप्लेन किया जाता है हिंदी में। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो ये गाइस देखिए Skeletal system है। Skeletal system में जो होता है, एक तो हेड हो गई, ये जो स्कल हो गया, जिसमें क्रेनियम भी इसको बोलते हैं, क्रेनियम और फेस दोनों आएँगे। तो ये अभी हम इसको पूरी डिटेल में इसके बोन के बारे में यहाँ पे नहीं देखेंगे, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो इसमें जो हो गया, आ, हम एक वन बाय वन सारी बोन्स को आगे स्लाइड में देखेंगे। तो देखिए Skeletal system है, इसके पहले हम फंक्शन देख लेते हैं। ये क्या करता है, प्रोवाइड शेप एंड सपोर्ट करता है बॉडी को, प्रोटेक्ट करता है हमारे वाइटल ऑर्गन को। यानी कि अगर ये Skeletal system ना हो तो हमारा जो बॉडी है वो शेपलेस होगा और हमको उठने बैठने चलने फिरने में सपोर्ट भी नहीं मिलेगा। तो ये हमारा जो है इस तरीके से शेप और सपोर्ट देता है। और हमारे जो वाइटल ऑर्गन होते हैं, जैसे ब्रेन हो गया, हार्ट हो गया, लंग हो गया, उनको क्या करता है, ये एक कवरिंग करता है, कवर करके रखता है, यानी कि एनवलप का काम करता है, उनको प्रोटेक्ट करता है, इंजरी से बचाता है, ठीक है। और क्या होता है, ये act as a set of levers का काम करता है। जैसे एक ये क्या करेगा, उन सबको जो टुगेदर विथ मसल्स, उन मसल्स के साथ में मिलके हेल्प करता है पर्सन को चलने फिरने उठने बैठने में, सब चीज़ में मूव करने में हेल्प करता है, ठीक है, Skeletal system. और क्या करेगा स्केलेटल, जो ये बोन्स होती हैं प्रोड्यूस करती हैं रेड जो ब्लड ब्लड सेल्स होती हैं और हमारे जो कैल्शियम लेवल होता है उसको भी, कैल्शियम को भी स्टोर करके रखती है, जो हमारे लिए काफ़ी यूज़फुल होता है। अब हम देखते हैं टाइप और टाइप्स ऑफ बोन। जो बोन्स होती हैं वो फोर टाइप्स की होती हैं, long bone, short bone, flat bone और इर्रेगुलर बोन, ठीक है। तो जो लॉन्ग बोन होती है ये क्या, जैसे ये देख लीजिए लॉन्ग बोन हो गई, जो कि है क्या, जो लॉन्ग बोन होती है bone that has a shaft, और ये जो लॉन्ग बोन होती है ये इसमें जो होता है शाफ्ट होता है, यानी कि शाफ्ट मतलब बीच का जो एरिया होता है, टू एंड होते हैं इसके, ठीक है। टू जो शाफ्ट बोन होती है, लॉन्ग बोन जो होती है वो उसमें शाफ्ट होगा और दो एंड होंगे उसके, ठीक है। और ये जो होती है लॉन्गर होती है, मतलब वाइड के अपेक्षा, यानी कि वाइडर बोन के अपेक्षा ये कैसी कंपैरिजन में लॉन्ग रहती हैं। और इनमें जो इनके अंदर long bone contain sponge, spongy bone, ये जो होती है इसमें स्पंजी बोन भी रहती है, ठीक है। तो ये होती है लॉन्ग बोन। ये देख लीजिए लॉन्ग बोन जो होती है ये बना रही हैं, जैसे ही हमारी फीमर हो गई, टीबिया फिबुला हो गई, ह्यूमरस, अल्ना, रेडियस, यानी कि हाथ और पैर, ये दोनों की बोन जो होती है लॉन्ग बोन के अंदर आएगी। अब देखिए शॉर्ट बोन है, जो those bone that are wider होती हैं, wider as they are long, ठीक है। लॉन्ग के कंपैरिजन में ये वाइड होती हैं, चौड़ी होती हैं। और ये क्या करती है, इनका जो फंक्शन होता है is to provide support and stability little to stability with little to no movement, ठीक है, या बहुत कम मूवमेंट, ये होती है। देखिए ये हो गई शॉर्ट बोन, ठीक है, ये हो गई शॉर्ट बोन, ये ये देखिए ये जो हो गई फेलेंजीज हो गई है, मेटाटार्सल टार्सल की शॉर्ट बोन होती है, ठीक है। ये क्या करती हैं, शॉर्ट बोन क्या करती हैं, हम वाइड मतलब जो wide are they are the long, यानी कि लॉन्ग के कंपैरिजन में थोड़ी सी वाइड होंगी। और ये हमारे को क्या करती हैं, इनका जो प्राइमरी फंक्शन होता है वो सपोर्ट करना और स्टेबिलिटी होती है इनके अंदर, स्टेबल करना और बहुत कम मूवमेंट करना इनका काम होता है, ठीक है। और उसके बाद हो गया, ये हो गई शॉर्ट बोन, ठीक है। उसके बाद हो गई ये फ्लैट बोन। फ्लैट बोन को हम कह सकते हैं those are those are principal function is either extensive protection, ठीक है। ये जो होती है एक्सटेंसिव प्रोटेक्शन देती हैं और, और क्या करती हैं, ये जो होती हैं अटैच होती है मस्कुलर के साथ, मसल्स के साथ अटैच रहती हैं। और these bone are ex these bone are expanded into the broad flat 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 plate, ठीक है, एज इन द क्रेनियम, मतलब हम बोल सकते हैं क्रेनियम की बोन को ले सकते हैं, एंड इलियम मतलब इस पेल्विक बोन में जो होती है, और स्टर्नम और रिब्स केज इसकी जो होती है फ्लैट बोन होती है। ये देखिए स्कल में और ये शोल्डर बोन और ये पेल्विस बोन, इसकी ये बोन होती है, ठीक है, इरेगुलर। और ये हो गई फ्लैट बोन। उसके बाद हो गई इर्रेगुलर बोन, इर्रेगुलर बोन का मतलब होता है कि ये जो बोन होती है जिसको हम देख सकते हैं, देखिए वर्टिब्रा, ये हो गई वर्टिब्रा, सेक्रम और कॉक्सिक्स, है ना। ये देखिए इर्रेगुलर बोन, ये यहाँ पे आ गई ना, ये है इर्रेगुलर बोन, ठीक है। इर्रेगुलर बोन कहाँ कहाँ मिलेंगी? सेक्रम में, कॉक्सिक में, टेम्पोरल, स्फेनॉइड, इस्थमॉइड, जाइगोमेटिक यानी कि फेस, मैक्सिला और मैंडिबल, इसको हम बोल सकते हैं कि यहाँ पर ये मिलती है, ठीक है। उसके बाद हो गया इर्रेगुलर बोन आर बोन जो कि कॉम्प्लेक्स शेप में होती है, ठीक है, कॉम्प्लेक्स शेप होंगी और ये जो कि शॉर्ट होती है और फ्लैट होती है, ठीक है। ये देखिए शॉर्ट और फ्लैट होती है। अब हम देखते हैं जो पार्ट होते हैं लॉन्ग बोन के। अब हम लॉन्ग बोन को समझते हैं। तो लॉन्ग बोन के जो पार्ट होते हैं वो हो गए, इनके पार्ट हो गए डायफाइसिस हो गया, एपीफाइसिस हो गया, आर्टिकुलर कार्टिलेज हो गई, पेरियोस्टियम हो गई और मेडुलरी कैनाल और एंडोस्टियम। तो ये सारे पार्ट्स जो होते हैं वो लॉन्ग बोन के होते हैं। ये आप याद कर लीजिएगा जिससे कि आप इसके बारे में पेपर में आए तो लिख पाएँ, ठीक है। डायफाइसिस क्या होती है, इज़ द मेन, और जो डायफाइसिस होती है ये देखिए डायफाइसिस देखिए ये ये हो गई डायफाइसिस, ये ये बीच का ना, तो ये कैसी होती है, लंबी बोन होती है। डायफाइसिस का मतलब क्या हो गया, is the main mid section, यानी कि जो लॉन्ग बोन होती है उसका जो मिड सेक्शन होता है, लॉन्ग बोन, उसका मिड सेक्शन को शाफ्ट भी बोलते हैं, ठीक है। जो shaft of a long bone, इसलिए हम बोल सकते हैं बीच का जो भाग होता है शाफ्ट होता है लॉन्ग बोन का, उसी को डायफाइसिस बोलते हैं। It is the made up of cartilage bone, ये किससे बनी होती है, कार्टिलेजेस बोन से बनी होती है। यूजुअली कंटेन बोन मैरो, इसमें क्या रहता है, बोन मैरो रहता है एंड एडिपोज टिश्यू रहता है, यानी कि फैट टिश्यू भी इसके अंदर रहते हैं, ठीक है। इसके बाद हो गया एपिफाइसिस। एपिफाइसिस ये देखिए, ये नीचे दिख रहा होगा आपको, एपिफाइसिस हो गई, ठीक है। तो ये एपिफाइसिस, ये एंड होता है जो बोन का, एपिफाइसिस हो गई ये। तो इसका, इसमें क्या होता है, the epiphysis is the round end होती है, ठीक है। ये देखिए राउंडेड एंड होगा इसके, राउंडेड एंड होंगे ऑफ द लॉन्ग बोन के, और ये जो होती है जॉइंट में हेल्प करती है, ठीक है। जहाँ पे जॉइंट्स होते हैं वहाँ पर ये जुड़ जाती हैं, उनके साथ मिल जाती हैं, तो इनको मिला के ही जॉइंट बनता है, ठीक है, एपिफाइसिस को। फिर हो गई आर्टिकुलर, ये जो हो गई आर्टिकुलर, आर्टिकुलर कार्टिलेज क्या हो गया, ये जो होगी स्मूथ वाइट टिश्यू होती हैं that cover the end of the bone, ठीक है। ये आर्टि आर्टिकुलर कार्टिलेज जो होती है ये होती है स्मूथ वाइट टिश्यू होती है that cover the end of the bone, जो कि बोन के एंड को क्या करती है, कवर करती हैं। और वे, और ये यहाँ से क्या रहती हैं, बोन्स मतलब उसको कवर करती हैं बोन्स को। End of the bone where they come together to form joint. और जब ये एक दूसरे के साथ आते हैं, मिक्स होते हैं, यानी कि सारी जो आर्टिकुलर कार्टिलेज जो होती है, जो भी ये जॉइंट बनाने में हेल्प करती है, जब एक एक साथ ये जॉइंट होते हैं तो ये मतलब मिलते हैं तो ये जॉइंट बनाते हैं। और जो हेल्दी कार्टिलेज होती है जॉइंट, वो क्या करती है, जॉइंट को मेक करती है to easy easier to move, ताकि वो अच्छी से इजीली मूव हो सके, उस वैसा ये हेल्दी कार्टिलेज इसको जॉइंट में हेल्प करती हैं। और अलाउ करती है बोन को, किसके लिए अलाउ करती है, टू ग्लाइड ओवर ईच, एक दूसरे के ऊपर ग्लाइड करने से करने के लिए अलाउ करती हैं एक दूसरे के साथ, और ताकि उनमें क्या हो, बहुत लिटिल फ्रैक्शन हो, लिटिल फ्रिक्शन होता है, और उससे प्रिवेंट करने के लिए ये कार्टिलेज का काम ये होता है कि उसको फ्रिक्शन से प्रिवेंट कर सके, ठीक है। उसके बाद हो गया पेरियोस्टियम। तो पेरियोस्टियम क्या होती है, डेंस जो होती है लेयर होती है वस्कुलर कनेक्टिव टिश्यू की, और ये एक एनवलप का काम करती है बोन का, ठीक है। ये सिर्फ जॉइंट पे नहीं होती है, बाकी ये शाफ्ट पे होती है, ठीक है। ये देखिए, ये पिंक कलर की जो है ये पेरियोस्टियम होती है। पेरियोस्टियम जो होती है एक वस्कुलर कार्टिलेज टिश्यू की बनी होती है, और ये बोन में एक एनवलप का काम करती है, पूरी बोन को ये कवर करके रखती है, एनवलप का काम करती है, सिर्फ ये जॉइंट पे नहीं होती है, ठीक है, except at the joint. Then the medullary canal, ये देखिए मेडुलरी कैनाल जो होता है ये बो ये marrow cavity of the bone होती है, बोन की जो मैरो कैविटी होती है वो होती है, या आप इसको सेंट्रल एरिया ऑफ बोन भी कह सकते हैं, इट्स कंटेनिंग बोन मैरो, ठीक है। ये देखिए ये जो ग्रे कलर का पार्ट है, ब्राउन ग्रे टाइप का ब्लैकिश पार्ट है, ये है मेडुलरी कैनाल, ठीक है। फिर है एंडोस्टियम, तो जो एंडोस्टियम है ये जो ग्रीन कलर वाला से दिखाया है, शो किया है, ये हो गया एंडोस्टियम, ठीक है। ये थिन वस्कुलर मेम्ब्रेन होती है, आप इन कंपैरिजन ऑफ पेरियोस्टियम के देखिए ये थोड़ी पतली है, कम है, ठीक है। तो ये थिन कनेक्टेड जो जो vascular membrane of connective tissue that line the inner surface, ठीक है। ये जो होती है थिन वस्कुलर मेम्ब्रेन होती है कनेक्टिव टिश्यू की, और ये अंदर की जो लाइन होती है बोन की, बोन मैरो की सरफेस जो होता है उसको कवर करती है, lining of the inner surface होती है ऑफ द बोनी टिश्यू, और ये फॉर्म करती है मेडुलरी कैविटी को एज लॉन्ग बोन, ठीक है। बोन के पूरी जो ये कवर करती है इसको मेडुलरी कैनाल को, टिश्यू उसकी कैविटी को, ठीक है, बोन की। उसके बाद हो गया, ये तो हमने देख लिया इसके पार्ट्स लॉन्ग बोन के। अब हम देखते हैं बोन मैरो। अब हम जो भी हम देख रहे थे बोन मैरो, वो हम देखते हैं कि ये कितने तरीके से होते हैं। रेड बोन मैरो होता है और वाइट बोन मैरो होता है, ठीक है। तो जो जो ये होता है रेड रेड जो बोन मैरो, पहले तो बोन मैरो क्या होता है, बोन मैरो जो होता है इज़ अ सॉफ्ट और जिलेटिनियस टिश्यू होता है इनसाइड some bone, ठीक है। कुछ बोन के अंदर जो होता है ये एक वाइट जो मतलब सॉफ्ट, बहुत डेलिकेटेड जो सॉफ्ट पार्ट होता है ना, जिलेटिनियस होता है, जेली के समान होता है बोन के अंदर, उसको बोलते हैं बोन में bone marrow. There are two types of bone marrow, red and yellow, which produce the stem cell, ठीक है। ये दो तरीके से होते हैं, रेड एंड येलो, जो कि क्या करते हैं, उसको बनाते हैं, किसको, स्टेम सेल को बोन की, ठीक है। और जो रेड बोन बोन मैरो होता है is found in the medullary cavity, ये मेडुलरी कैविटी में फाउंड होता है, जो कि cavity of the flat bone such as the sternum, pelvis girdle, यहाँ पे ये मिलेगा। जो फ्लैट बोन होती है वहाँ पर ये मिलता है, और ये मेडुलरी कैविटी होती है जो उसमें मिलता है, ठीक है। और this type of bone marrow containing hematopoint hematopoietic stem cell होती हैं, which are which are the stem cell that form the blood cell, ठीक है। ये ब्लड सेल को बनाती हैं और इसमें इसमें इसलिए ब्लड सेल को बनाती है तो ऑब्वियसली उसी के नाम से हेमेटोपोइटिक स्टेम इसमें होता कंटेंट रहता है, ठीक है। फिर हो गई येलो मैरो, तो येलो मोर मैरो जो होती है वो कंटेन होता है, इसमें क्या होता है, मेसेनकाइमल स्टेम सेल होता है इसमें, ठीक है। मेसेनकाइमल स्टेम सेल होता है विच प्रोड्यूस कार्टिलेज, फैट वगैरह और बोन को ये बनाता है, ठीक है। विच प्रोड्यूस कार्टिलेज, बोन जो फैट और बोन, ठीक है। Yellow bone marrow containing in the जो येलो बोन मैरो होता है ये कन, कन, क्या करता है ये, इट स्टोर और स्टोर ऑफ फैट्स, ठीक है। स्टोर को क्या करता है, फैट, सॉरी इस फैट को क्या करता है, स्टोर करता है इन द सेल, सेल में ये उसको फैट को स्टोर करता है, जिसको कि एडिपो एडिपो एडिपोसाइट्स भी बोलते हैं। Is provide the right environment to the bone, और ये क्या करता है, बोन को राइट एनवायरनमेंट प्रोवाइड करता है। तो मैंने क्या क्या बताया येलो बोन मैरो के लिए, इसमें मेसेनकाइमल स्टेम सेल होते हैं और ये जो होते हैं क्या करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं कार्टिलेज, फैट और बोन को प्रोड्यूस करते हैं। और जो येलो बोन मैरो होता है, ये जो येलो बोन मैरो जो होता है वो स्टोर करता है किसको, फैट को, और फैट को कहाँ पे, इन द सेल कॉल, इसको क्या, जो सेल पे ये फैट को स्टोर करता है उसको बोलते हैं एडिपोसाइट्स, और ये प्रोवाइड करता है जो बोन होती है उसको क्या करता है, राइट एनवायरनमेंट को प्रोवाइड करता है। तो येलो का काम तो ये है, रेड का काम जो था वो बोन क्या करना था, आरबीसी यानी कि ब्लड सेल को प्रोड्यूस करना था, ठीक है। अब हो गया, ये भी हो गया कंप्लीट। अब हो गया section of the skeletal system. तो जो सेक्शन होते हैं Skeletal system के वो हो गए एक्सियल सेक्शन और अपेंडिकुलर सेक्शन, यानी कि दो पार्ट में जो होता है Skeletal system को हम देख सकते हैं, ये दो ग्रुप में बटा रहता है। देखिए एक तो जो ये ये जो ब्लू से शो किया गया है, ये है एक्सियल सिस्टम, और जो ये ब्राउन से शो किया गया है ये है अपेंडिकुलर स्केलेटल, ठीक है। अपेंडिकुलर और एक्सियल स्केलेटल दोनों, दो स्केलेटल दो पार्ट में इसको डिवाइड कर सकते हैं पढ़ने के लिए, और ये ग्रुप में, दो ग्रुप में बटा होता है Skeletal system, अपेंडिकुलर और एक्सियल। अब एक्सियल क्या होता है ये आपने देख लिया अभी, ये जो ब्लू से इसमें मार्क किया गया था, it's include all the bone along, along the body long axial, यानी कि बॉडी के लॉन्ग एक्सियल जो भी बोन होती है इसमें आती हैं। It include the bone that form the skull और लैरेंजियल, जो लैरेंजियल स्केलेटन होता है उसको वर्टिब्रा कॉलम को और थोरेसिक केस को ये बनाती हैं, ठीक है, एक्सियल के अंदर आते हैं, ठीक है। फिर अपेंडिकुलर में क्या होगा, अपेंडिकुलर में जो होता है ये there are 126 named bone होती हैं ऑफ the appendicular skeletal में, ठीक है। अब इसमें हो गए अपर और uh, इसमें हो गए अपर और लोअर, ठीक है। जो अपेंडिकुलर में क्या क्या आएंगे, अपर लिम्ब और लोअर लिम्ब आएंगे। तो अपर लिम्ब में क्या क्या आ गया, शोल्डर गर्डल हो गया इसमें, और clavicle, scapula, arm, humerus, forearm, radius, ulna, wrist, ये कार्पल बोन्स, ये सब इसमें आएंगे अपर लिम्स में। और लोअर लिम्ब में क्या आएंगे, इसमें आएंगे pelvic girdle, ilium, ischium, pubis, thigh, femur, ये सब आएंगे लोअर लिम्ब में, टीबिया, फिबुला, ये सब लोअर लिम्ब में आएंगे। तो ये हो गया अपेंडिकुलर, ठीक है। और अब हम <clears throat> अपेंडिकुलर हो गया, अब हम देखते हैं एक्सियल स्केलेटल। जो एक्सियल स्केलेटल होता है वो जो होता है इस skull consist of the cranium and facial bone. तो ये जो होता है क्रेनियम और फेशियल बोन से मिलके बनता है, ठीक है। तो क्रेनियम और फेशियल बोन से मिलके बनता है एक्सियल स्केलेटल, ठीक है। और इसमें होगा क्रेनियम। क्रेनियम में कितनी बोन होती हैं देखिए, वन फ्रंटल बोन हो गई, यहाँ पे देखिए ये हो गई ना, वन फ्रंटल बोन हो गई, और टू पैराइटल बोन हो गई, एक ये देखिए लेटरली जो है ये पैराइटल बोन हो गई, आप देख सकते हैं लेटरल है, एक इधर एक उधर, तो दो पैराइटल बोन हो गई, दो टेम्पोरल बोन हो गई, देखिए लेटरली ये देखिए आई ईयर के ऊपर टेम्पोरल बोन हो गई, ईयर, तो यहाँ पर ईयर कैनाल के ऊपर ये हो गई, ये भी टू पार्ट्स दो होती हैं, और वन ऑक्सीपिटल बोन हो गई, ये पीछे ये देखिए नीचे ऑक्सीपिटल बोन हो गई, और एक इथमॉइड बोन हो गई, ये देखिए इथमॉइड बोन आई के, ये जो आई के आई बोन होती है जो जिसको हम आई के अराउंड देखते हैं, जिसके अंदर आई बॉल होगा, इथमॉइड बोन हो गई, और जो स्फेनॉइड वन हो गई, वन स्फेनॉइड बोन हो गई, ठीक है। तो ये हम इसमें इस तरीके से इसको समझ सकते हैं कि क्रेनियम में इतनी बोन होती है, ठीक है। अब हो गई साइनस साइनसिस भी होता है एक्सियल इसमें, ये इसमें। तो साइनसिस जो होते हैं वो क्या होते हैं, are hollow space in the skull. ये देखिए इसमें जो होते हैं हॉलो स्पेस होते हैं स्कल पे, और that the face bone around nose, यानी कि कहाँ कहाँ पे होंगे, द फेस बोन होती हैं जो फेस, फेस में होंगे वो, और अराउंड दी नोज और नोज बोन में होगा, ठीक है। ये जो हॉलो स्पेस होता है, ठीक है। There are four pair of sinuses, इसके दो फोर पेयर होते हैं, जैसे मैक्सिलरी साइनस हो गए located on the east side of the nose, इसको हो गए मैक्सिलरी साइनस बोलेंगे। और frontal sinus are located above the eye, यानी कि फ्रंटल साइनसेस का होंगे लोकेटेड अबव द आई और नियर, नियर फोरहेड, ठीक है। तो ये हो गए फोरहेड फ्रंटल साइनसेस। तो दो इसमें टू पेयर ऑफ साइनसेस होंगे, यानी कि फोर मिलेंगे इसमें, फोर पेयर ऑफ साइनसेस मिलेंगे, मैक्सिलरी और साइनस, मैक्सिलरी हो गया, फ्रंटल साइनसेस हो गया। तो इसमें एयर फिल रहती है, जिससे कि जो स्कल होता है वो लाइट वेटेड करके होगा। तो इस तरीके से हम इसमें ये हो गई एक्सिलरी, ये देखा हमने स्कल। अब हो गई दूसरा जो एक्सियल स्केलेटल में हो गया स्पाइनल कॉलम। तो स्पाइनल कॉलम में ट्वेंटी सिक्स वर्टिब्रा होंगी, सेवन इसमें देखिए ट्वेंटी सिक्स वर्टिब्रा हो गई, जिसमें कि सेवन जो होती है वो क्लेविकल, क्लेविकल होगी, सर्वाइकल हो गई, जो सर्वाइकल वर्टिब्रा हो गई वो नंबर ऑफ नंबर में सेवन होंगी। फिर थोरेसिक हो गई वो नंबर में ट्वेल्व होंगी। फिर लंबर, लंबर वर्टिब्रा हो गई वो फाइव हो जाती हैं, ये देखिए। और उसके बाद हो गया सैक्रम हो गया, वन सैक्रम और वन कॉक्सिक हो गया, ठीक है। तो ये हो गई ट्वेंटी सिक्स वर्टिब्रा, ठीक है। अब ये जो वर्टिब्रा होती हैं इसके लिए भी थोड़ा-थोड़ा देख लेते हैं कि जो, जो ये जो वर्टिब्रा हो गई ना, पहले तो थोरेसिक क्या होती है, ये बोनी फ्रैग, बोनी जो ये जो, जो ये होगी ना, जो थोरेस, ये जो ट्रू वर्टिब्रा होगी इसमें और फॉल्स वर्टिब्रा होगी, ठीक है। इसमें ट्रू होगी और फॉल्स होगी। तो ये जो होगी ट्रू, ट्रू वर्टिब्रा क्या होती है, ये जो दो segment the vertebra column that normally remain unfused throughout the life, जो कि अनफ्यूज्ड रहते हैं थ्रू आउट द लाइफ, ये हो गई ट्रू वर्टिब्रा, ठीक है, जिसमें कि सर्वाइकल, थोरेक्स, लंबर वर्टिब्रा आता है। ये जो होती है ये अनफ्यूज रहती हैं हमारी थ्रू आउट द लाइफ. और जो फॉल्स वर्टिब्रा होती हैं वो होती हैं जो those vertebra that normally fuse, वो वर्टिब्रा जो नॉर्मली फ्यूज हो जाती हैं विथ अजॉइनिंग सेगमेंट। और ये जो होती हैं इसमें हम देख सकते हैं सैक्रल और कॉक्सीजियल वर्टिब्रा इसके अंदर आती है। तो ये हो गई फॉल्स वर्टिब्रा और ये हो गई ट्रू वर्टिब्रा। तो ये आप इसको इस तरीके से बना सकते हैं, ठीक है।
उसके बाद हो गया, ये हो गई। और जो डिस्क होता है, अब ये देखिए डिस्क डिस्क क्या होता है, एक स्पंजी जो मतलब डिस्क को हम बोल सकते हैं, there are twenty four intervertebral disc होती है स्पाइन में, ठीक है। In the spine twenty four intervertebral disc there are है। और ये ये क्या, इनका क्या काम होता है कि जो ईच थोरेसिक डिस्क जो होती हैं वो क्या करती हैं, between two vertebra to provide cushioning and shock absorber होती हैं ये। ये इनको क्या करती हैं, ईच वर्टिब्रा के बीच में जो होती हैं, ईच थोरेसिक जो डिस्क होती हैं इनके बीच में रहती हैं और इनको कुशन का काम करती हैं और शॉक से प्रिवेंट करती हैं, यानी कि शॉक ऑब्जर्वर भी आप इसको बोल सकते हैं, कुशनिंग का काम करती हैं। वाइल और क्या और कब करती हैं उसको, preventing the vertebra from the जो होती है अगेंस्ट ईच अदर, मतलब ग्लाइडिंग, ठीक है, preventing each vertebra from the gliding each against each other, ठीक है। ये देखिए, ये इनके बीच में बीच में दिख रहे होंगे आपको, ये जो डिस्क होती हैं ये दोनों वर्टिब्रा के बीच में रहती हैं और इन दोनों को ग्लाइडिंग से प्रिवेंट करती हैं, ठीक है, अगेंस्ट ईच अदर, ठीक है। फिर हो गई साइनेसिस। साइनेसिस का क्या काम होता है ये मैंने आपको बता दिया था। अब हो गया एक्सियल में देख लिए, थोरेक्स और स्टर्नम देख लीजिए। जो थोरेक्स में ट्वेल्व पेयर्स रिब्स के होते हैं, सेवन ट्रू और सेवन फाइव फॉल्स, ठीक है। Twelve pair of ribs, seven true और फाइव फॉल्स होती हैं। ये देखिए, ये हो गई ट्रू और ये हो गई फॉल्स, नीचे हो गई फॉल्स और ऊपर हो गई ट्रू, ठीक है। और इसमें जो होते हैं इसके कुछ पार्ट्स होते हैं जिसको कि बोला जाता है, ये देखिए इसमें ट्वेल्व पेयर स्टर्नम में जो होंगे इसको मैन्यूब्रियम मैन्यूब्रियम हो गया, ग्लेडियोलस हो गया और जिफॉइड प्रोसेस हो गया। ये इसके इनको पार्ट्स में डिवाइड किया है, ठीक है, थोरेक्स को, स्टर्नम को। अब जो स्टर्नम होता है पहले वो समझ लीजिए। तो जो स्टर्नम होता है वो क्या होता है, एक स्टर्नम को जो होता है ब्रेस्ट बोन भी बोलते हैं, is a long flat bone होती है, located in the central part of the chest. तो ये जो होती है लॉन्ग फ्लैट बोन होती है जो कि central part of the chest में लोकेटेड होती है। It connects to the ribs via cartilage. और ये क्या होती है, रिब्स से कनेक्ट हो, मतलब ये कनेक्ट्स होती हैं रिब्स के साथ, किसके, बाय द कार्टिलेज, ठीक है। और ये क्या करती हैं, form the front of the rib cage. ये क्या करती है, रिब केज को आ, बनाती हैं और इसमें क्या करती है, हेल्प करती है प्रोटेक्ट द हार्ट, लंग और major blood vessels from the injury, ठीक है, उसको ये प्रोटेक्ट करती हैं, ठीक है।
अब इसके कुछ पार्ट्स जैसे मैं इसमें बताया था, मैन्यूब्रियम हो गया। Manubrium is the broad upper part of the sternum, जैसा कि आप देख सकते हैं, ठीक है। मैन्यूब्रियम जो होता है ब्रॉड और अपर पार्ट होता है, ठीक है। और ये जो होता है ग्लैडी ग्लैडियोलस हो गया, ये हो गया, ये बोनी पार्ट होता है बॉडी, इसका जो बॉडी का जो पार्ट होता है, ये जो नीचे का बीच का जो पार्ट होता है बोनी बॉडी का, इस, इसकी जो बॉडी होती है उसको बोलते हैं ग्रेड्यूलस, ठीक है। Is the longest part of the sternum, ये जो स्टर्नम है इसका ये लॉन्गेस्ट पार्ट होता है, ठीक है। फिर है xiphoid process, xiphoid process is the smallest region of the sternum, ठीक है। ये बहुत छोटा सा दिख रहा होगा आपको, ये स्मॉलेस्ट रीजन होता है, इसका क्या नाम है, ये जिफॉइड प्रोसेस जो होता है स्मॉलेस्ट रीजन होता है स्टर्नम का, और इसको स्टर्नम को ही ब्रेस्ट बोन भी बोलते हैं। तो ये इसका बहुत छोटा एक वो होता है प्रोसेस, स्मॉल रीजन होता है, पार्ट होता है, ठीक है। तो ये तो आपको समझ में आ गया होगा और थोड़ा रिवाइज ही हो रहा है, पता तो आपको होगा ही सब। अब है अपेंडिकुलर, ये हमारा एक्सियल स्केलेटल हमने अभी देखा था। अब हम देखते हैं अपेंडिकुलर स्केलेटन। इसमें आ गया शोल्डर गर्डल आएगा, शोल्डर गर्डल में आएगा टू क्लेविकल और टू स्कैपुला। तो ये देखिए टू क्लेविकल हो गई और दो स्कैपुला हो गई, ठीक है। तो शोल्डर गर्डल क्या होता है, ये शोल्डर गर्डल और इसको हम पेक्टोरल गर्डल भी बोलते हैं, ठीक है। Is the set of the bone, ये जो बोन के सेट होते हैं इन द अपेंडिकुलर स्केलेटल में उसको बोलते हैं, which connect to the arm on each side, दोनों साइड की जो आर्म से ये कनेक्ट रहता है, ठीक है। और it human it consist of the clavicle, scapula और ह्यूमरस। ये देखिए क्लेविकल हो गया, ह्यूमरस हो गया और स्कैपुला से ये कनेक्ट रहता है। तो ये हो गया शोल्डर गर्डल, ठीक है। और अब हम देखते हैं इसमें आर्म एंड हैंड्स देख लेते हैं। तो ये जो आर्म और हैंड हो गए इसमें ह्यूमरस, अल्ना एंड रेडियस आ गया। ये देखिए आर्म्स की जो बोन्स होती है उसमें आ गया सबसे ऊपर ह्यूमरस हो गया, अल्ना एंड रेडियस हो गया और कार्पल, मेटाकार्पल और फेलेंजीज हो गई। तो ये तो हो गई रिस्ट का काम करती है, मतलब जो बनाती हैं। और ये जो पूरा आर्म की बोन हो गई तो इसमें ये आ गई। उसके बाद हो गया हैंड की बोन जो हो गई, जो हैंड बोन होती है इसमें एट, ये तो आर्म की थी, अल्ना रेडियस जो सॉरी जो ह्यूमरस, अल्ना और रेडियस। अब जो हैंड की हो गई वो हो गई, ये देखिए ये हो गई कार्पल हो गई, मेटाकार्पल्स हो गई और फेलेंजीज हो गई। तो अब इसमें आप देख लीजिए एट तो मेटाकार्पल, एट, एट तो कार्पल हो गई और फाइव मेटाकार्पल्स हो गई और फोर्टीन जो हो गई वो फेलेंजीज हो गई। तो ये हो गई हैंड की बोन जिससे मिलके हैंड बनता है, ठीक है। उसके बाद हो गई अपेंडिकुलर स्केलेटल जो हो गया, स्केलेटन में हो गया पेल्विक गर्डल, दूसरा हो गया ये पेल्विक गर्डल अपेंडिकुलर में, ठीक है। जो जो पेल्विक गर्डल होता है ये made of two hip bone, ये दो हिप बोन से मिलके बनता है, which connect at the symphysis pubis, जो कि सिम्फाइसिस प्यूबिस से में कनेक्ट रहता है, कनेक्ट करता है। और ये जो होता है पेल्विक गर्डल में टू हिप बोन होती हैं, ठीक है। तो ये हो गया पेल्विक गर्डल, ठीक है। अपेंडिकुलर स्केलेटल में हम देख रहे हैं अभी पेल्विक गर्डल। और each hip bone is composed of three section, इसमें जो होते हैं थ्री सेक्शन होते हैं, इलियम, इस्चियम एंड प्यूबिस। ये देख लीजिए, इलियम होगी, ये फ्लैट बोन जैसी जो दिख रही है आपको ऊपर, इलियम हो गया, इस्चियम हो गया, और ये इसमें प्यूबिस बोन से मिलकर ये बनती हैं, ठीक है। थ्री सेक्शन होते हैं इसके, ठीक है। उसके बाद हो गया, ये भी हो गया। अब हम देखते हैं अपेंडिकुलर स्केलेटल में ही हम देख रहे हैं लेग एंड फीट। अब वो लेग और फीट में हम देखते हैं, पेल्विस भी हमने देखा, अब पेल्विस हमने देख लिया। अब लेग और लेग की जो बोन होती है उसमें कौन कौन सी बोन होगी, फी, femur, patella, tibia and fibula. ये देखिए सबसे लंबी बोन होती है फीमर, उसके बाद होगी पटेला जो कि नी की बोन होती है, फिर टीबिया हो गई और फिबुला हो गई, तो ये हो गई। अब इसमें देखिए फुट की बोन, देखिए फुट, फुट की जो हो गई वो सेवन तो टार्सल हो गई, उसके बाद हो गया फाइव मेटाटार्सल हो गई और फोर्टीन फेलेंजीज हो गई, तो ये हो गई फुट की बोन। तो ये हो गया अपेंडिकुलर स्केलेटल में लेग एंड फीट भी हमने देख लिया, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं जॉइंट एंड लिगामेंट। तो joint are the classified by movement, movement के हिसाब से इसको हम क्लासीफाई कर सकते हैं। पहले तो जॉइंट देख लीजिए, जॉइंट क्या होता है। जॉइंट are the articulation होता है और आर्टिकुलर सरफेस भी आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है। ये मतलब बीच जो जहाँ पे हमने आगे देखा था, जहाँ पे जो जॉइंट्स बोन के जो, जो ये लॉन्ग बोन का जो एंड पार्ट होते हैं वो जब आपस में एक साथ एक गैदर होते हैं तो वहाँ पे जो इरेगुलर बोन भी होती कहीं पे और कहीं पर, इस तरीके से जो हम बोल सकते हैं जहाँ पर वो जॉइंट होते हैं एक साथ, उसी को बोलते हैं जॉइंट। यानी कि हम ये भी कह सकते हैं कि the connection made between the bone, between के बीच के जो कनेक्शन होता है इन द बॉडी में, उसी को बोलते हैं joint which link the skeletal system, जो कि जिसका जो Skeletal system से लिंक रहता है into the into the function जो whole they allow the different degree and types of movement. वो जो जिस पूरे स्केलेटल को क्या करता है, वो अलाउ करता है डिफरेंट डिग्री ऑफ मूवमेंट में और डिग्री मतलब डिफरेंट डिफरेंट डिग्री में मूव करने में वो हेल्प करता है। टाइप्स ऑफ मूवमेंट भी उसमें आते हैं। तो ये हो गया जॉइंट्स, ठीक है। अब हो गया लिगामेंट। तो लिगामेंट क्या होता है, they allow the different degree जो लिगामेंट हो गया, ये हो गए different degree allow the movement ये करते हैं। और ये जो होते हैं लिगामेंट को हम बोल सकते हैं ये कब अलाउ करते हैं मूवमेंट और इसमें हेल्प कब करते हैं ये, क्योंकि उसको क्या करते हैं ये band of tough elastic tissue होते हैं जो कि अराउंड दी जॉइंट, जॉइंट के जो जॉइंट के अराउंड में जो लिगा, ये देखिए ये दिख रहा होगा आपको स्काई ब्लू कलर का, ये हो गए लिगामेंट, ठीक है। तो ये लिगामेंट क्या होते हैं, band of tough elastic tissue होते हैं जो कि अराउंड दी जॉइंट, जॉइंट के चारों ओर रहते हैं और they connect the bone to bone, और ये बोन को बोन से कनेक्ट करते हैं, यानी कि बांधने का काम करते हैं, ठीक है। और give support and limit movement, और क्या करते हैं उसको सपोर्ट करते हैं और मूवमेंट को लिमिट करते हैं, यानी कि कंट्रोल करते हैं, ठीक है। फिर डायथ्रोसिस हो गई इसमें लिगामेंट में, तो ये डायथ्रोसिस का काम होता है। डायथ्रोसिस जो हो गया वो एक, ये भी मूवेबल होता है। डायथ्रोसिस जो होता है वो हो गया साइनोवियल जॉइंट भी बोलते हैं इसको, और also known diarthrosis, synovial joint भी बोलते हैं, डायथ्रोसिस भी बोलते हैं। ये जो, जो जॉइंट होता है बोन को, ये जो होता है बोन, बोन को क्या करते हैं, जॉइन करते हैं। ये जो कार्टि बोन्स जो cartilage with fibre joint capsule, ये जो होते हैं जॉइन करते हैं कार्टिलेज के, कार्टिलेज को फाइबर्स कैप्सूल के साथ, और उसको कंटिन्यूसली क्या करते हैं पेरियोस्टियम के साथ पूरे बोन में जॉइंट होते हैं, ठीक है। पेरियोस्टियम होता है पूरे बोन में, उसी के साथ ये कंटिन्यूसली जॉइन होते हैं डायथ्रोसिस। फिर है एम्फी, जो एम एम्फिया अर्थ्रोसिस हो गया, एम्फियार्थ्रोसिस हो गया पार्शियली मूवमेंट। जो ये एम्फीआर्थ्रोसिस हो गया, ये क्या होता है कि जॉइंट को लिमिट करता है, यानी कि उसकी जो मोबिलिटी होती है उसको लिमिट में, कंट्रोल में रखता है, पार्शियली मूव करता है ये, ठीक है। फिर है सिनार्थ्रोसिस हो गया, सिनार्थ्रोसिस नॉट मूवेबल, ठीक है। ये जो होता है इमूवेबल होता है, फिक्स जॉइंट होता है बिटवीन दी बोन्स और कनेक्ट करता है फाइबर्स टिश्यू को, ठीक है। इसमें हम बोल सकते हैं स्कल को हम ले सकते हैं, सूचर जो होते हैं स्कल के, उसको हम इसका एग्जाम्पल के तौर पे ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हो गया disease and disorder of the skeletal system. तो जो इसकी डिजीज़ होती हैं इसमें होगी arthritis, sprain, dislocation and fracture और अदर टाइप भी होंगी, इसमें हम ये ले सकते हैं। अर्थराइटिस जो होती है वो inflammation of the one और मोर जॉइंट होते हैं, एक जॉइंट का या ज़्यादा जॉइंट के भी जब इन्फ्लामेशन हो जाता है उनको बोलते हैं अर्थराइटिस, जो जिसके वजह से क्या होता है पेन होता है और स्टिफनेस हो जाती है बोन में काफ़ी ज़्यादा ये, और एज के साथ साथ ये बढ़ता चला जाता है, काफ़ी पेनफुल होता है। और जो स्प्रेन होता है वो क्या होती है, स्ट्रेचिंग और टीयरिंग ऑफ द लिगामेंट. जो लिगामेंट होते हैं वो टीयर हो जाते हैं और स्ट्रेच हो जाते हैं, ठीक है, अपने साइज से काफ़ी स्ट्रेच हो जाएँगे, टीयर हो जाएँगे या फिर टीयर हो जाएँगे, उसको बोलते हैं स्प्रेन। और ये जो होते हैं the fibrous tissue they connect the bone और जॉइंट। ये जो होते हैं फाइबर टिश्यू होते हैं जो कि बोन को और जॉइंट को क्या करते हैं, कनेक्ट करते हैं इस, ठीक है। और ये जो, जो कि जो, जो फाइबर टिश्यू क्या हो रहा है, टीयर हो जा रहे हैं, ये जो लिगामेंट होते हैं ये टीयर हो जा रहे हैं, इसी में, इसी को स्प्रेन कहते हैं, जब कभी इसमें स्ट्रेच और स्ट्रेच हो जा रहे हैं, ठीक है। उसके बाद हो गया डिसलोकेशन। तो जो डिसलोकेशन होता है वो, वो क्या होता है, एक तरीके से वो हम उसको बोनी इंजरी भी बोल सकते हैं, is an injury to the joints, यानी कि जॉइंट्स की इंजरी भी बोल सकते हैं। A place where two or more bones come together, जब एक या ज़्यादा बोन जो होती है एक साथ जो होती है वो जॉइन हो जाए, मतलब अपनी जगह से हट जाएंगी, और या फिर अपना जो नॉर्मल प्लेस होता है उसको वो छोड़ के नॉर्मल प्लेस से वो वहाँ से हट जाती है, ठीक है। In which the end of the bone are force from their normal position, ठीक है। उनका जो एंड होता है वो अपने नॉर्मल पोजीशन से थोड़ा हट जाता है, उसी को बोलते हैं डिसलोकेशन। ये एक इंजरी है बोन की, ठीक है। फिर है फ्रैक्चर, तो आपको मालूम ही है फ्रैक्चर क्या होता है, वो कंप्लीट और partial break of the bone, ठीक है। जो बोन होती है वो ब्रेक हो जाती है, या तो वो कंप्लीट तरीके से कंप्लीटली ब्रेक होगी या फिर वो इनकम्प्लीट ब्रेक होगी। क्यों होगी? Cause of bone fracture include trauma, यानी कि कोई ट्रॉमा हो जाएगा या फिर कोई डिजीज़ कंडीशन ऐसी है जिसके वजह से क्या होती है, बो, बोन जो होती है वो क्या हो जाती है, वीक हो जाती है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम ले सकते हैं osteoporosis और ओस्टियोमलेशिया वगैरह, ये जो भी हैं इसके वजह से भी, ठीक है। अब हम ये तो हमने देख लिया, अब हम देखते हैं फ्रैक्चर। ये फ्रैक्चर का लेना भी बहुत ज़रूरी था क्योंकि अगर ये आ गया तो आप इसके बारे में थोड़ा बहुत लिख पाएंगे पेपर में। तो देखिए फ्रैक्चर के टाइप्स आप याद कर लीजिएगा। तो ये जो फ्रैक्चर होते हैं green stick, compound, simple, spiral, comminuted और कम्यूटेड और ट्रांसफर और ऑब्लिक। तो ये देख लीजिए एक वन बाय वन। जो ग्रीन स्टिक होता है वो होता है इनकम्प्लीट फ्रैक्चर। ये देखिए ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर क्यों बोलते हैं, जैसे कच्ची लकड़ी जब मुड़ जाती है ना, टूटती नहीं पूरी तरीके से, थोड़ी सी वो अपनी जगह से टीयर होती है लेकिन पूरी तरीके से नहीं अलग होती है, तो वही त, उसी को बोलते हैं ग्रीन स्टिक फ्रैक्चर। इसी के नाम से ग्रीन स्टिक मतलब कच्ची लकड़ी की तरह इसमें फ्रैक्चर होता है, यानी कि पूरी तरीके से अलग नहीं होता है, पार्शियली होता है, ठीक है, हल्का सा, और वो टेढ़ी हो जाती है। उसके बाद हो गया ट्रांसफ़र फ्रैक्चर। जो ट्रांसफ़र फ्रैक्चर होता है वो break is at a right angle to the long plane of the bone, ठीक है। ये जो बोन होती है इसका जो फ्रैक्चर होता है लंबी बोन में राइट एंगल में ये फ्रैक्चर हो जाता है, ठीक है, और इसको बोलते हैं ट्रांसफ़र। ट्रांसफ़र में हो रहा है ना राइट एंगल, जो मतलब ट्रांसफ़र ही हो रहा है, और ड्यू टू स्ट्रॉन्ग फोर्स, जब स्ट्रॉन्ग फोर्स इसमें लगता है तो ट्रांसफ़र फ्रैक्चर हो जाता है। और जो सिंपल फ्रैक्चर है वो तो हेयर लाइन फ्रैक्चर भी आप इसको बोल सकते हैं। इसमें जस्ट एक क्रैक सा पड़ जाता है, जैसे कि कांच का ग्लास आपने देखा होगा जब जो ग्लास होता है वो उसमें एक क्रैक सा पड़ जाता है, लेकिन वो अपनी जगह से हटता नहीं है ना, टूटता नहीं है, उसी को उसी तरीके का फ्रैक्चर हो जाता है इसमें। और ये देखिए नीचे ऑब्लिक, सबसे लेफ्ट में देखिए ऑब्लिक फ्रैक्चर। तो ये ऑब्लिक फ्रैक्चर जो होता है are oblique fracture are complete fracture that occur at the plane obliquely to long axis at of the bone. ये देखिए जो लॉन्ग एक्सिस है बोन का, उसमें ये ऑब्लिकली फ्रैक्चर हो गया है ना, ऑब्लिकली कट हो रही है, मतलब ब्रेक हो रहा है बोन, और कम्प्लीटली ब्रोन हो रहा है, यानी कि ग्रीन स्टिक की तरह आधा नहीं ब्रेक हुआ, पूरी तरीके से ब्रेक हुआ है, लेकिन ये ऑब्लिकली हुआ है, ठीक है। और ये जो कम्युनी जो ये कम्युनिटेड फ्रैक्चर है, कम्युनिटेड फ्रैक्चर का मतलब होता है अब break the bone into more than two fragment. ये दिख रहा होगा आपको, ये देखिए ये जो लेफ्ट के सेकंड वाला है, इसमें ये जो फ्रैक्चर है ये कम्यूनिटेड फ्रैक्चर है, इसमें एक से ज़्यादा फ्रेगमेंट हो जाते हैं, यानी कि टुकड़े में, टुकड़े टुकड़े में बोन जो होती है फ्रैक्चर हो जाती है, ठीक है। फिर हो गया देखिए स्पाइरल, स्पाइरल में क्या होता है, long bone is broken by a twisting force. इसमें क्या होता है, जो बोन होती है वो ट्विस्टिंग में ब्रेक हो रही है, जैसे ट्विस्ट टाइप का, जैसे कि आप जिगजैग में देख रहे होंगे, ये देखिए जिगजैग में ये ब्रेन टूट गई है, हड्डी टूटी है, लेकिन ये ऐसे करके तिरछे में टूटी है ना, तो ये पूरी तरीके से जिगजैग टाइप में ब्रेक हो जाती है। अब ये देखिए compound fracture, compound fracture are the fracture when bone punctured skin and comes outside the body. ये देखिए आप देख ही रहे होंगे, इसमें इसने क्या करा, स्किन को पंचर कर दिया, बोन टूट गई, अलग-अलग हो गई, और एक पार्ट उसका, एक कॉर्नर उसका बाहर आ गया, यानी कि स्किन को ब्रेक कर दिया, स्किन को उसने पंचर कर दिया और वो उसका जो वो है एंड है वो बाहर आ गया, तो ये, ये हो गया कंपाउंड फ्रैक्चर, ठीक है। अब आ गई osteoporosis. osteoporosis मैंने एक छोटी सी एक डिजीज़ कंडीशन ली है जस्ट ताकि आपको थोड़ा सा अगर कभी इस तरीके से आए तो आप लास्ट में कोई डिजीज़ कंडीशन भी बना के उसको लेंदी कर सकते हैं अप टू द मार्क, ठीक है, क्वेश्चन के आंसर को। तो ये हो गया osteoporosis is a condition in which the bone become weak और फ्रिजाइल, यानी कि ब्रिटल हो जाती है। ये देखिए इसमें क्या हो रही है, बोन जो होती है ये नॉर्मल है, देखिए नॉर्मल में डेंसिटी इसकी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और यहाँ पे देखिए osteoporosis में काफ़ी होल से हो रहे हैं और ये काफ़ी वीक हो जाती है, ठीक है, इसके वजह से। और यहाँ पे osteoporosis is the thinning of the bone, इसलिए हम बोल सकते हैं ये थिनिंग बोन हो जाती है, पतली हो जाती है, डिपिक और typically seen in older adult में देखने को ज़्यादा मिलती है, ज़्यादा ओल्ड एज वालों में। और ये लीड टू क्या करती है, मल्टीपल टाइप ऑफ फ्रैक्चर, बहुत टाइप के फ्रैक्चर को लीड करती है, ठीक है। अब इसके रिस्क फैक्टर क्या है, क्यों होती है ये, osteoporosis ये इसलिए होती है, देखिए जब भी ये होता है ना ओल्ड एज में क्या होती है, न्यू बोन नहीं बन पाती है ना, ज़्यादा नहीं बनेगी, नहीं तो जनरली क्या होता है कि ऑस्टियो जो न्यू बोन होती है वो क्रिएट होती है और पुरानी बोन को रिमूव हो जाती है, उसकी जगह न्यू बोन बन जाती है। लेकिन यहाँ पे क्या होता है विथ और, और with osteoporosis new bone creation doesn't keep up with old bone bone remove, ठीक है, उसको वो रिमूव नहीं हो पाती, न्यू बोन नहीं बन पाएगी। अब इसके रिस्क फैक्टर क्या होते हैं, कुछ रिस्क फैक्टर होते हैं osteoporosis के जो कि आउट ऑफ कंट्रोल होते हैं, जिसमें कि सेक्स हो गया, ये जो होती है सेक्स के में क्या होता है, women are much more likely to develop the osteoporosis than are the man, ठीक है, मैन के कंपैरिजन में वुमेन में ज़्यादा देखने को मिलता है। वो कॉजेज़ तो आपको मालूम ही क्यों मिलता होगा, अब इसमें ज़्यादा लेंदी हो जाएगा तो ये डिटेल में नहीं है, शॉर्ट में है। अब एज क्या हो गया, ओल्डर एज में ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट होती है, ग्रेट ग्रेट रिस्क होता है इसका, थोड़ा सा भी पैर मुड़ जाए तो फ्रैक्चर हो जाएगा, थोड़ा सा भी गिर जाए तो फ्रैक्चर हो जाएगा। और रेस, रेस के मतलब हो गया ये वाइट रेस और एशियन में ज़्यादा देखने को मिलता है। फैमिली हिस्ट्री में क्या हो गया, अगर पेरेंट्स सिबलिंग किसी में है osteoporosis तो वो ग्रेटर रिस्क है उनके फैमिली के लिए, उनके जो भी मेंबर हैं उनको फैमिली इसका फ्रैक्चर का रिस्क बना रहता है। और जो फ्रेम साइज हो गया, man and women who have small body frame, जिनका बॉडी फ्रेम स्मॉल होता है वो ज़्यादा हायर रिस्क रहता है उनके बोन में फ्रिजाइल होने का, और bone mass to draw from as they age, और उनकी जो लेस बोन मास हो जाता है अगर उनकी बोन उनकी शॉर्ट हाइट है तो, ठीक है। और नेक्स्ट अदर कॉजेज़ भी हैं, हार्मोन लेवल जब इरेगुलर हो जाएगा, डाइटरी फैक्टर्स इरेगुलर यानी कि डाइटरी में कैल्शियम वगैरह विटामिन डी का लेवल बहुत कम हो जाएगा तब ये हो जाता है। और स्टेरॉइड वगैरह या कोई ऐसी मदर अदर मेडिकेशन ले रहे हैं जो कि इसको इसके साइड इफ़ेक्ट इसमें बोन में हो सकते हैं और वो उसे कमज़ोर बना सकती है। और लाइफ स्टाइल तो पक्का ही है कि अगर एक्सरसाइज वगैरह ना हो, काफ़ी ईजी जो सेडेंट्री लाइफ स्टाइल है तो उसमें ही हो जाएगा। फिर उनके ला इसमें life style choice and osteoporosis, तो इसमें लाइफ स्टाइल में सेडेंट्री लाइफ स्टाइल है, जैसे मैंने आगे बताया स्लाइड में कि उनको ये जैसे सिटिंग ज़्यादा टाइम उनका सिटिंग में, इसमें रेस्टिंग में है, तो उनकी बोन काफ़ी प्रोन रहती है, हायर रिस्क रहता है osteoporosis का देन कंपैरिजन ऑफ जो एक्टिव पर्सन होते हैं उनसे ज़्यादा, ठीक है। और ये जो होती है जो any more bearing exercise to beneficial for your bone, जो छोटी जो बोन जो वे, वेट बियरिंग एक्सरसाइज बोन के लिए काफ़ी मतलब हेल्पफुल रहती है। और वॉकिंग है, रनिंग, जंपिंग, डांसिंग और ये वेट लिफ्टिंग जो होती है इसके लिए हेल्पफुल रहती है बोन को हेल्दी बनाने के लिए, ठीक है। और जो एक्सेसिव अल्कोहल कंजप्शन हो तो वो भी इसके लिए हार्मफुल होता है और उसके लिए भी रिस्क के चांसेस ज़्यादा हैं जो अल्कोहलिक पेशेंट होते हैं ब्रोन इसके osteoporosis के, ठीक है। तो इसलिए और जो इंटरफेयर, क्योंकि क्यों होते हैं, alcohol can interfere with the body ability to absorb calcium, क्योंकि कैल्शियम का एब्जॉर्प्शन नहीं हो पाएगा अगर अल्कोहल बॉडी के अंदर है ब्लड में, ठीक है। तो और टबैको का जो यूज़ करते हैं, टबैको जो लेते हैं उनका भी जो बोन होता है वो वीक हो सकता है और ये चांसेस हो सकते हैं osteoporosis के, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि जो बोन होती है, जो tobacco use contribute to weak bone, वो उसको वीक बनाता है। तो thank you guys for for watching this video, और इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और साथ में सब्सक्राइब तो ज़रूर करिएगा और जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस करिएगा ताकि जो भी नोटिफिकेशन है उसको आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। जो भी मैं वीडियो इसमें अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन आपको अपना आप ही मिल जाए। तो अगर आप एजुकेशन फील्ड में हैं तो ये मुझे नहीं लगता कि इसके लिए नोट सब्सक्राइब का बटन क्लिक करने से आपको कोई भी हार्म होता है। उससे आपकी एक, आप हमारे फैमिली के एक मेंबर ऐड हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। तो जो भी हम इसमें वीडियो डालते हैं, जो भी हम इसमें डिस्कस करते हैं, उससे सभी को बेनिफिट होता है। तो चलिए मिलते हैं फिर नए वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।